अस्सलाम वालेकुम, welcome to Chandbaby's Kitchen. आज हम बनाएंगे Egg Kabab. इन कबाब को बनाना बहुत ही आसान है और ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो चलिए Egg Kabab बनाना शुरू करते हैं। Egg Kabab बनाने के लिए हमने चार बॉयल आलू लिए हैं। आलू को मैश करेंगे। हमने आलू को अच्छे से मैश कर लिया है। अब इसमें डालेंगे एक प्याज बारीक कटा हुआ, एक छोटी चम्मच रेड Chilli Flakes, आधा इंच अदरक का टुकड़ा बारीक कटा हुआ, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच Chaat masala, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक, थोड़ा सा हरा धनिया बारीक कटा हुआ। सभी मसालों को आलू के साथ अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। हमने मसालों को आलू के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम मैदे का घोल बनाकर तैयार करेंगे। यहाँ पर हमने तीन बड़े चम्मच मैदा लिया है। इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर मिक्स करते जाएंगे। मैदे का घोल बनकर तैयार है। इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए, ना ही ज़्यादा गाढ़ा ना ही ज़्यादा पतला। इसमें दो चुटकी नमक डालेंगे और इसे मिलाएंगे अच्छी तरह से। और यहाँ पर मैंने थोड़े से Bread Crumps लिए हैं, इनको मैंने घर पे ही बनाया है। चार बॉयल अंडे लिए हैं। एक अंडा लेंगे और इसे बीच में से इस तरह से कट करेंगे। एक अंडे में से चार पीस करेंगे। इसी तरह से हम बाकी के अंडे काट कर तैयार करेंगे। ये देखिए, हमने सारे अंडे काट लिए हैं। अब हम कबाब बनाना शुरू करेंगे। हाथ पर थोड़ा सा तेल लगाएंगे, थोड़ा सा आलू का मसाला लेंगे। अब हम इसे राउंड शेप करेंगे। इस तरह से इसे फ्लैट कर दीजिए।
इसे अच्छे से फ्लैट करने के बाद हम इसके ऊपर अंडा रखेंगे। अंडे को अच्छी तरह से कवर करेंगे। अंडा थोड़ा भी दिखना नहीं चाहिए। ये देखिए इस तरह से ये बहुत ही आसानी से हो जाता है। कबाब बनकर हमारा तैयार है। इसी तरह से हम सभी कबाब बनाकर तैयार करेंगे। अब हम कबाब की कोटिंग करेंगे। एक कबाब लेंगे और इसे मैदे के घोल में डालेंगे। इसे अच्छी तरह से मैदे के घोल से कोट करेंगे। अब हम कबाब को मैदे के घोल से निकालकर Bread Crumps में डालेंगे। कबाब को Bread Crumps से अच्छी तरह से कोट करेंगे। इसको हमें बहुत ही आराम से करना है। ये देखिए इस तरह से हमने कबाब को अच्छी तरह से कोट कर लिया है। इसी तरह से हम सभी कबाब की कोटिंग करेंगे। ये देखिए हमने कबाब को कोट कर लिया है। अब हम कबाब को 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे। गैस पर हमने तेल गर्म होने के लिए रखा है और ये देखिए कबाब को रख के 10 मिनट हो चुके हैं। तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें कबाब डालेंगे। इनको थोड़ी देर ऐसे ही सिकने देंगे। अब हम कबाब को उलटते पलटते हुए हल्का ब्राउन कलर आने तक फ्राई करेंगे। कबाब को हमने अच्छे से फ्राई कर लिया है। इनको हम निकाल लेंगे प्लेट पर। इसी तरह से हम बाकी कबाब को फ्राई करेंगे। हमारे Egg Kabab बनकर तैयार हैं। अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।